असलाम उलेकूम दोस्तो इस वक्त पूरी दुनिया एक बड़ी मुसीबत का सामना कर रही है जी हाँ आप सही सूच रहे हैं और वो मुसीबत है करोना वाइरस लेकिन क्या ये वाइरस दुनिया के लिए पहला वाइरस है? यानि इससे पहले कोई और वाइरस इस दुनिया में नहीं आया है? तो ऐसा नहीं है दोस्तो अगर हम हिस्टरी में देखें तो हमें पता चलता है कि इससे भी खतरनाक खतरनाक वाइरस हमारी इस दुनिया में पहले आ चुके हैं और लोगों के लिए ये वाइरस इतने खतरनाक थे कि उन वाइरस से मरने वालों की तादाद को भी अभी तक गिनान नहीं गया है दोस्तो आज किस वीडियो में हम आपको पांच ऐसे खतरनाक वाइरसिस के बारे में बताएंगे जो हमारी इस दुनिया में करोना वाइरस से पहले आ चुके हैं तो इस वीडियो को इन तक देखते रहें और जो लोग हमारे इस यूटीव चैनल पर नए आए हों उनसे मेरी एक ही रिक्वेस्ट होगी कि आप लोग हमारे इस यूटीव चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजिए ताकि आपको हमारी ऐसी वीडियो डेली मिलती रहें मेरा नाम है उजेफा और आप दीख रहे हैं मौमर साइम टीवी नमबर फाइफ गेलो फीवर दोस्तों ये बिमारी आज के टाइम में बहुत ही कम है लेकिन सन सोला सो से सन उन्निस सो तक ये दुनिया की सबसे ड्राउनी बिमारियों में से एक थी दोस्तों ये बिमारी भी एक वाइरस की वज़े से ही फेली थी और मच्चरों के काटने से फेलती थी इस बिमारी में तेज सरदर्द, बुखार और हड्डियों में दर्द होता था और इन तकलिफों को सह पाना इनसान के लिए बहुत भारी पड़ता था दोस्तों जोन डाइस बिमारी भी इसी का दूसरा हिस्सा है इसमें इनसान का जिसन पीला पड़ जाता है इसलिए इस बिमारी का नाम येलो फेवर रखा कया है दोस्तों इस बिमारी से आठ से दस दिन के अंदर ही इनसान की डेथ हो जाती है दोस्तों 1694 से 1855 तक ये बिमारी अमेरिका के काफी इलाकों में फेल गई थी जिस से लाखों लोगों की जान गई थी इसके बाद 1878 में थिर इस बिमारी ने एक लाख बीस हजार से साइट लोगों की जान ली लेकिन बाद में साइंटिस्ट ने इस वाइरस की वैक्सिन इजाद कर ली लेकिन आज के वक्त ये बिमारी बहुत ही कम है और ये एफ्रिका के कुछ इलागों में अभी भी पाई जाती है अब दोस्तो इस वाइरस के बारे में आप लोग आज से पहले जानते थे या नहीं कमेंट बॉक्स में सरूर बताईएगा नमबर फॉर थर्ड पिलक दोस्तो इस वाइरस का अटेक सन 1855 से 1965 तक रहा था दोस्तो ये पहला वाइरस ऐसा था जिसने पूरी दुनिया को अपनी लिपेट में ले लिया था दोस्तो पूरी दुनिया की अलग अलग जगाओं पर इसने बहुत नुकसान किया जैसे 1894 में होंग कॉंग सन 1896 में इंडिया का शहर मुंबई सन 1900 में आस्टेलिया का शहर सिडिनी और सन 1924 में अमेरिका के शहर लोस एंजलिस में इस वाइरस ने बहुत ही ख़तरनाक तभाई मचाई थी सबसे ख़तरनाक बात ये है इस वाइरस ने उस टाम के एक करोड़ बीस लाग से जाइट लोगों को मारा था दोस्तों जिस तरह आज हमें करोना वाइरस से बचने की हिदायत दी जाती है मिसाल के तोर पे हमें ये हिदायत दी जाती है कि मास्क लगा के रखें डिस्टेंस अपने बीच में रखें दोस्तों यही हिदायत उस टेम दी जाती थी जब ये वाइरस उस टेम पे फेला था अब दोस्तों इस वाइरस के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा दोस्तों बहुत से लोग पिलग को अभी तक सबसे खतरनाग वाइरस समझते हैं और आप भी ये देख सकते हैं ये वाइरस हमारी लिस्ट में दुसरी बार आ रहा है दोस्तों ये वाइरस सन 541 से लेकर सन 542 तक बैसेंटाइन इंपायर में रहा था हिस्टरी के मताबिक उस टाइम इस वाइरस ने तकरीबां 4 करोल लोगों को मारा था यानि उस टाइम की सो में से 10 फीसद अबादी इस वाइरस का शिकार हुई थी अब दोस्तों आप खुद ही अंदासा लगा सकते हैं कि ये वाइरस कितना खतरनाक था दोस्तों वर्ल्ड वार वन के बाद ये वाइरस फेला था और जंग से परिशान लोगों पर तूट पड़ा था ऐसा कहा जाता है कि ये वाइरस जिसका नाम स्पैनिश फिलू है ये जंग से वापिस आए फोजियों में फेला था और उनहीं से बागी लोगों में ट्रांसफर हुआ दोस्तो ये एक ऐसा वाइरस था जिसने बच्चे बूडे और जवानों को निशाना बनाया था बहुत ही कम वक्त में इस बिमारी ने पूरी दुनिया को अपनी लिपेट में ले लिया था और जादे जादे ये वाइरस तक्रीबन तक्रीबन पांच करोल लोगों को मार कर गया था अब दोस्तो आप लोग इस ही बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि ये वाइरस कितना डेंजरस था नमबर वन बेबॉनिक पिलक दोस्तो ये वाइरस 3047 में आया था दोस्तो ये वाइरस ऐसा खतरनाक वाइरस था कहा जाता है जो लोग इस वाइरस से पहले मर गए थे वो खुश किसमत थे क्योंके बाद में ये वाइरस और भी खतरनाक हो गया था दोस्तो ये वाइरस आधे योरप के लोगों को खा गया था जी हाँ दोस्तो इस वाइरस का शिकार योरप हुआ था सिर्फ लंडन की अगर बात करें तो लंडन शेहर में ही एक लाग से साइट लोग इस वाइरस की वज़ा से मरे थे और दोस्तो करोना वाइरस भी किसी से पीछे नहीं है अगर आप तादाद देखें लोगों के मरने की तो करोना वाइरस से अब तक आठ लाग लोग मर चुके हैं इसलिए दोस्तो कहा जा रहा है कि एहतियात कीजिए दोस्तो आज की इस इंटरस्टिंग वीडियो में हमने आपको कुछ ऐसे खतरनाग वाइरस इसके बारे में बताया जो हमारी इस दुनिया में बहुत पेले आ चुके हैं जिसके अभी आपको पता है करोना वाइरस बहुत ही खतरनाग वाइरस है लेकिन उससे पेले भी बहुत ही खतरनाग खतरनाग वाइरस हमारी इस दुनिया में आ चुके हैं जिनके बारे में शायद आपको आज से पेले पता नहीं होगा उमीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जो लोग हमारे इस यूटीब चैनल पर नए आए हो उनसे मेरी पहले भी एक ही रिक्वेस्ट थी और अब भी एक ही रिक्वेस्ट है कि आप लोग हमारे इस यूटीब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजिए ताकि आपको हमारी ऐसी वीडियोज टेली मिलती रहें मेरा नाम है उसेफा और आप दीख रहे हैं मौमर साइम टीवी